हेलो फ्रेंड्स, LAW LECTURE में आप सब लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में indian evidence act 1872 में चैप्टर 8 में दिए गए doctrine of estoppel के बारे में। इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे कि doctrine of estoppel का ओरिजिन कहाँ से हुआ, मीनिंग क्या है आखिर इस डॉक्ट्राइन का, डेफिनेशन, अ, क्या है, और साथ के साथ हम पढ़ेंगे कि काइंड्स क्या हैं और वो कौन-कौन सी कंडीशन है कि जहाँ पे estoppel लगता है, और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि वो कौन से एक्सेप्शन है जहाँ पे doctrine of estoppel नहीं लगता। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं doctrine of estoppel के ओरिजिन की। तो जो ये estoppel वर्ड है ना, ये एक फ्रेंच वर्ड एस्टॉप से आया है, जिसका मतलब होता है shut the mouth. Shut the mouth इस वर्ड से ये estoppel बना, और ये एक लैटिन प्रिंसिपल पे बेस्ड है। वो लैटिन प्रिंसिपल क्या है, वो लैटिन मैक्सिम्स ये है जिसपे ये बेस है, एलिगेंस कॉन्ट्रेरिया नॉन ईस्ट ऑडियंस, मतलब कि जो विरोधी बातें करते हैं लॉ में उनकी सुनवाई नहीं होती। और अच्छे से समझते हैं, मान लीजिए जैसे कि आपने अपनी डेली लाइफ में ऐसे पर्सन को देखा होगा जो अभी एक बात कहते हैं और कुछ टाइम बाद अपनी ही बात से मुकर जाते हैं, पलट जाते हैं। तो ऐसे लोग डेली डे टू लाइफ में हमको मिलते ही हैं। पर जब ये लॉ में ऐसा अगर कोई व्यक्ति करता है तो लॉ वहां पे क्या करता है, प्रोहिबिटेड करता है। तो लॉ का वो प्रोहिबिटेड करना, टू स्टॉप करना उस पर्सन को जो कि एक टाइम पे एक बात कह रहा है और दूसरे टाइम पे फिर अपनी ही बात से पलट जा रहा है, वही doctrine of estoppel है। और थोड़ा सा अच्छे समझते हैं, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई स्टेटमेंट दी, ठीक है, और वो बाद में अपनी उस स्टेटमेंट को चेंज नहीं कर सकता, उस बात से पलट नहीं सकता, तो और अगर वो ऐसा करता है तो उस पर doctrine of estoppel लग जाता है। नाउ बात करते हैं कि भाई ये आया कैसे। तो जो एक केस था पिकर्ड वर्सेस सियर्स 1837 का एक केस था जिससे यह doctrine of estoppel आया। डेफिनेशन को देखें तो डेफिनेशन को हम रीड आउट तो सेक्शंस में से भी कर लेंगे, बेयर एक्ट में से भी इस सेक्शन को रीड आउट कर लेंगे, बट ना यहाँ पे हमने उसको ब्रेक करके पढ़ना चाहा है, तो ब्रेक करके थोड़ा सा देखते हैं। व्हेन अ पर्सन, जब एक व्यक्ति कोई डिक्लेयर करता है या ऐसा एक्ट करता है या ओमिशन करता है जिससे कि दूसरा व्यक्ति उस बात को, ठीक है, उस बात को बिलीव करके कोई काम करता है, तब उस कंडीशन में ना तो वो व्यक्ति ना ही उसका रिप्रेजेंटेटिव उस सच को जो उसने पहले कहा उससे डिनाई करेंगे, और अगर वो ऐसा करते हैं तो वहां पे doctrine of estoppel लगेगा। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक ए नाम का व्यक्ति है और उस ए नाम के व्यक्ति ने बी नाम के व्यक्ति को ये कहा कि पर्टिकुलर एक एक्स नाम की, अ, प्रॉपर्टी है और वो उसकी है और वो उसको बेच देता है।
उसको जब ये दिलासा दिला दे तो सामने वाले पर्सन यानी बी वाले पर्सन को ये दिलासा हो गया कि भाई ये प्रॉपर्टी उसकी है और वो उसको पेमेंट कर देता है। पेमेंट करने के बाद अब ए ये नहीं कह सकता कि भाई ये तो मेरी प्रॉपर्टी ही नहीं थी, तो वो अपनी बात से मुकर नहीं सकता, ना तो वो ना ही उसके रिप्रेजेंटेटिव। यही बात सेक्शन 115 में कही गई है कि जब एक पर्सन कोई डिक्लेयर करता है, एक्ट या ओमिशन करता है, ये जानते हुए कि जो सामने वाला व्यक्ति है उसकी उस बात को सच मान ले और सच मानकर अपना रोल प्ले कर ले, तब उस कंडीशन पे ना तो वो व्यक्ति ना ही उसके रिप्रेजेंटेटिव जो उन्होंने बात कही उससे मुकर सकते हैं। सेक्शन 116 क्या कहता है, आइए सेक्शन 116 टेनेंट के बारे में है कि मान लीजिए कोई टेनेंट है, कोई किराएदार है और वो एक ए नाम का पर्सन है, वो किराएदार है और वो बी ना, बी नामक व्यक्ति के घर में रह रहा है, तो उसका वहां पर बी नामक व्यक्ति के घर में रहने के दौरान क्या हुआ, उसको उस प्रॉपर्टी के कुछ पेपर मिल गए जो कि ये प्रूफ कर देते हैं कि ये जो प्रॉपर्टी है वो एक ही है। लेकिन ए क्योंकि बी का टेनेंट है उसको आ, क्या कर रहा है, हर मंथली पे कर रहा है, तो उसका ये पे करना क्या शो हो रहा है कि वो टेनेंट है। तो उस कंडीशन पे क्या होगा, वहां पे जब वो टेनेंट है उस कंडीशन में tenant at the time of tenancy की कंडीशन में वो वहां पर जो है लैंडलॉर्ड का टाइटल राइज नहीं कर सकता। पहले वो अपना किराएदारी छोड़ेगा, उसके बाद वो लैंडलॉर्ड के लिए बोल सकता है। इसी के लिए केस आया था बिलास कुमार वर्सेस रंजीत सिंह का, 1915 में ये केस आया। यहाँ पर क्या है कि टेनेंट का ये चीज कहना कि भाई मैं लैंडलॉर्ड हूं, अगर कोई व्यक्ति ये कह रहा है कि भाई मैं इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का लैंडलॉर्ड हूं और फिर वो उसका किराया भी दे रहा है, तो भाई अगर लैंडलॉर्ड है तो किराया क्यों दे रहा है, और अगर किराया दे रहा है तो फिर लैंडलॉर्ड कैसा। पर अगर ऐसी कंडीशन होती है कि जहां पे प्रूव हो जाए कि वो लैंडलॉर्ड है तो वो तभी कर सकता है जब वो व्यक्ति टेनेंट ना हो, और या अगर टेनेंट हो भी तो उसने वहां पे किराएदारी जो अपनी छोड़ दी हो। आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 117। सेक्शन 117 क्या बोलता है, वो ये बोलता है कि estoppel जो है, एक्सेप्टर जो है बिल ऑफ एक्सचेंज या बेली और लाइसेंसी। मान लीजिए एक व्यक्ति है जिसने लाइसेंस पास कर दिया, अब उस लाइसेंस को पास करने के बाद अगर बी नामक व्यक्ति ये कहे कि नहीं ए को तो पावर ही नहीं थी लाइसेंस पास करने की, तो वो ऐसा नहीं कह सकता, क्योंकि जब उसने वो लाइसेंस दिया या बेली ने या इस तरीके से कोई बेली ने दिया, तो उस कंडीशन पे क्या है, उस कंडीशन पे तो उसने यही माना था ना कि वो जो व्यक्ति है वो उसको परमिट कर परमिट कर सकता है लाइसेंस को। इसका इसके आगे बढ़ते हैं काइंड्स पे कि estoppel के काइंड्स क्या हैं। तो भाई समझ लो कि estoppel किस किस तरीके से होता है। Estoppel by matter of record होता है। इसका बेस्ट एग्जांपल है res judicata. Estoppel by deed, deed के थ्रू कैसे estoppel लग जाता है, जैसे मान लीजिए लीज पे पट्टे पे कोई चीज दे दी, अब आप कह रहे हैं कि भाई ये तो मैं तो इसी का लैंडलॉर्ड हूं, ऐसे कैसे लैंडलॉर्ड हो, आपने तो पट्टे पर लिए ना, तो बाय लीज हो गया।
अ, उसके बाद है estoppel बाय कंडक्ट, यानी कि आप इसका एक और अच्छा एग्जाम्पल है कंसेंट फॉर मैरिज। जब आपने अपने कंडक्ट से ये शो कर दिया कि आपकी कंसेंट है उस मैरिज के लिए, फिर आप ये नहीं कह सकते नहीं नहीं मैं तो तैयार ही नहीं था, इन्होंने तो ऐसे में से शादी करा ली है, ये ऐसा कुछ। तो आपकी वो जो कंसेंट है वो आपके कंडक्ट के बेस पे है, तो वहां पे क्या लगेगा, estoppel लगेगा। एक और estoppel है promissory estoppel. अब बात करते हैं आगे कंडीशंस की कि कहां कहां पर जो है estoppel लगता है। पहला, एक पर्सन ने मिसरिप्रेजेंट किया है अपने एक्ट, ओमिशन और डिक्लेरेशन से, जिससे कि सामने वाले व्यक्ति को, अ, ने अपना एक्ट प्ले किया। दूसरी कौन सी कंडीशन है, रिप्रेजेंटेशन जो आपने की वो एग्जिस्टिंग फैक्ट पे होनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं किसी को ये कहूं कि, अ, लाल किला जो है, अ, मेरा है और मैं आपको उसे बेचता हूं, तो ये थोड़ी ना कोई मानने वाली चीज होगी, या ताजमहल मेरा है, तो जो एग्जिस्टिंग फैक्ट होगा उनके बेस पे होगी। अ, तीसरा, जो रिप्रेजेंटेशन की हुई है ए और बी में, सपोज ए ने रिप्रेजेंट किया है किसी फैक्ट को, किसी चीज को, और उसने ये चीज बोली है और बी ने उस पर बिलीव कर लिया है और बिलीव करने के बाद अपना एक्ट कर दिया है, then कोई लॉस हुआ है, बी को फिर कोई लॉस हुआ है, तब उस कंडीशन में क्या होगा, estoppel लगेगा। अब एक्सेप्शन कहाँ है, कहाँ कहाँ पर estoppel नहीं लगेगा, तो estoppel जो है लॉ और स्टैट्यूट के अगेंस्ट नहीं लगता। Estoppel जो है आपका क्या कहते हैं, सॉवरेन एक्ट के अगेंस्ट नहीं लगता। Estoppel अनलॉफुल ट्रांसफर कोई प्रॉपर्टी की गई है उसके अगेंस्ट नहीं लगता, माइनर के अगेंस्ट नहीं लगता। और वहां जहां पर दोनों पार्टियों को ये पता है कि वो बात ट्रू फैक्ट है या नहीं है, दोनों पार्टियों को इस बात की नॉलेज है, वहां पर estoppel नहीं लगेगा। एन एग्जाम्पल, हमें पता है, जैसे ए और ताजमहल वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मैंने किसी को कहा कि भाई ताजमहल जो है मैंने तुम्हें बेच दिया, ऑब्वियसली बात है ताजमहल नहीं बेचा और तुमने मुझे उस बात पे पैसे भी दे दिए, तो अब तुम्हारा पे करना क्या है, तुम, तुमको पता था फैक्ट है, तो जहां पे दोनों पार्टी फैक्ट से नॉन होती हैं तो वहां पे estoppel नहीं लगता। आज की वीडियो में इतना ही, आगे बात करेंगे estoppels के काइंड को। तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना। वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से मिल जाएंगे। Thank you so much.